Hi, to be honest life एक बेसिक प्रिंसिपल पे चलती है कि लोग तुम्हें हमेशा अपने आप से अग्री करवाना चाहते हैं, लेकिन अगर उन्होंने तुम्हें कन्विंस करने में तीन मिनट से ज्यादा लगा दिया और तुम फिर भी अग्री नहीं होते हो तो that trying to make you agree turns into trying to make you angry. तो कॉन्ग्रेट्स, अब तुम्हें पता है कि लोग तुमसे चाहते क्या है। अब अग्री नहीं करना तो मुझे सिखाने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि मुझे अच्छे से पता है कि लोग अपने सगे बाप से भी अग्री नहीं करते। तो लेट्स टॉक अबाउट एंग्री कैसे ना हो, क्योंकि there is only one thing which is cooler than knowing what people want from you, and that is still not giving them what they want. और ऑफकोर्स गुस्सा ना होने में तो मैं एक्सपर्ट हूँ।
मैंने मुझे तेरी वीडियो देख के समझ में आ गया तू अनपढ़ है।
Let's check some facts about anger first. क्रोध यानी गुस्सा यानी anger is the second most common feeling among people. पहला is of course feeling like you're different. एक कॉमन मिथ है कि गुस्सा सबके लिए बुरा होता है, which is not true at all. In fact काफी ज्यादा लोगों को ये नहीं पता, पर तुम्हारे गुस्से की वैल्यू तुम्हारे सोशल स्टेटस पे डिपेंड करती है। अमीर घर के बच्चे अगर गुस्सा हो जाते हैं तो वो खाना नहीं खाते और उन्हें सबको ही मिलकर मनाने में लग जाते हैं। बट अगर यही चीज गरीब बच्चे करे तो नो वन वुड केयर। उल्टा बोलेंगे अबे जाना, रोज रोज रूठ कर बैठ जाता है, कौन मनाएगा तुझे। सिमिलरली तुम्हारे गुस्से पे लोग कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे भी तुम्हारे सोशल स्टेटस पे डिपेंड करता है। अगर एक बेरोजगार को गुस्सा है तो उसके सगे घर वाले भी उसको बोलते हैं कि हाँ नवाब के लड़के गुस्सा तो आ गया, काम कब आएगा ये भी बता दे अब। लेकिन अगर एट द सेम टाइम तुम किसी पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएटेड हो तो तुम राह चलते किसी भी इंसान को पैर में गोली मार सकते हो एम प्रैक्टिस के लिए, और कचहरी में जाके तुम्हारा वकील बोलेगा कि योर ऑनर मेरे क्लाइंट की कोई गलती नहीं है, उसका खून गर्म है सर, ये खानदानी आपको तो पता ही है, या योर काइंडा राइट, इसके दादाजी भी तो रेशियल जेनोसाइड करते ही थे। एक काम करो, जिसको गोली मारी उसको एक छोटी सेवलॉन की बोतल और एक फ्रूटी दिला दो, बस काफी है, काफी है, आपकी गलती नहीं इसमें कोई, आपका खून गर्म है, हमें पता है। But now that we have an understanding of anger, now let's try to understand how to not get angry. Real life में अगर कोई तुम्हें डेलिबरेटली गुस्सा दिलाने की कोशिश करे तो it's really easy to figure out, क्योंकि सबकी शक्ल हरामियों जैसी होती है और लोगों के एक्सप्रेशंस देखकर फिगर आउट करना ईजी होता है कि क्या करना चाहते हैं वो। और अगर तुम लोगों की बातचीत पर ध्यान दो तो इट्स नॉट हार्ड ईदर। कोई अगर तुमसे तुम्हारा ज़ोडिएक साइन पूछकर बोलता है कि हाँ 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 तेरे दादाजी को भी वही था क्या कैंसर, तो it's easy to figure out कि या तो वो तुम्हें गुस्सा दिलाना चाहते हैं या फिर क्वाइट पीसफुली अपने दांत तुड़वाना। अब now this gets really hard जब तुम ऑनलाइन हो, क्योंकि वहां पे फिगर आउट करना मुश्किल होता है लोगों के इंटेंशंस। आई वुड रिकमेंड कि किसी भी तरह के हॉट टेक या फिर अनपॉपुलर ओपिनियन से दूर रहो। Unpopular opinions are usually very very unpopular, मतलब कि जिसने पोस्ट किया है उसके अलावा ये किसी का ओपिनियन नहीं है। और वो ऐसे पोस्ट को स्ट्रक्चर भी ऐसे करते हैं कि वो थोड़ा बहुत कन्विंसिंग हो ताकि तुम्हें गुस्सा आ जाए, सिर्फ थोड़ा बहुत, क्योंकि ज्यादा कन्विंसिंग हुआ तो तुम एंग्री की जगह अग्री कर जाओगे। अगर तुम स्पोर्ट्स फैन हो और ऑनलाइन इंटरेक्ट करते हो तो तुम्हें ऐसे अनपॉपुलर ओपिनियंस काफी ज्यादा देखेंगे। They are something like unpopular opinion, Ronaldo can't really walk. ये ओपिनियन किस बेसिस पे फॉर्म किया तुम नहीं पूछ सकते, क्योंकि वहां पे लिखा है इट्स अनपॉपुलर ओपिनियन, ठीक है। One more thing which you should try and stay away from are jokes. कुछ जोक्स ऐसे होते हैं जिनका फनी पार्ट सिर्फ ये होता है कि उसको पढ़ के कुछ लोग ऑफेंड हो जाएंगे। ऐसे जोक्स सेंसिटिव टॉपिक्स पर होते हैं जैसे कि डेथ या फिर रिलीजन। और ऐसे जोक का मैं एग्जांपल भी नहीं दूंगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इस क्लिप को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ले जाकर लोग मेरे को अरेस्ट करवा दे। Not very comfortable to get arrested during a pandemic.
When you are supposed to use more soap than normal. जितना ज्यादा तुम सोप यूज करोगे उतने ही ज्यादा चांसेस है तुम्हारे उसे गिराने के। Now that you know how to not get angry, तुम्हारी लाइफ बिल्कुल चेंज हो जानी चाहिए। तुम्हें वो हर चीज अचीव कर लेनी चाहिए जो तुम्हें चाहिए थी। But only after you like this video and subscribe if you haven't. Also comment gang to save my career and feed my kids. दो हफ्तों से कुछ नहीं खाया उन्होंने। And follow my Insta and my Twitter for validation. बाकी स्टे सेफ, टेक केयर, जय हिंद।